पीश है राजिसान की पांच बड़ी खबरे कोरोना मरीजों के मामले में जयपूर देश में तीसरे नमबर पर पंज़ाब के ट्रॉक ड्राइवर की बोरुंदा में संदिक दिमार पास जारी करने की वर्तमान प्रनाली अगले आदेश तक जारी रहेगी कल के बाद लग सकता है मोडिफाइड लॉकडाउन और अब खबरे विस्तार से कोरोना मारीजों के मामले में जयपूर देश में 815 मरीजों के साथ तीसरे नमबर पर पहुँच गया है जयपूर में 11 नए कोरोना फजिटी मरीज पाई गए इसे रहस्तान में मरीजों का कुलांकडा 815 हो गया है मुंबई और दिल्ली के बाद सबसे ज़्यादा मरीज रहस्तान में है रहसान चोथे नमबर पर है पहले नमबर पर महरास्ट और दूसरे नमबर पर दिल्ली है जयपूर में बोरुंदा अद्योगिक शेत्र में 40 साल का ट्रक ड्राइवर कैबिन में ही बेसूद पाया गया साथियों ने उसे अस्पिताल पहुँच आया लेकिन चिकिसकों ने उसे अम्रद घोशित कर दिया संदिक्त मौत होने की संभावना पर तीनों लोगों की सैंपल लिये गए है पुलिस के अनुसार पंजाब की मोगा जिली के धर्मकोर्ट का 40 साल का सतनाम सिंग अन्या दो साथियों के साथ 9 अप्रेल को धर्मकोर्ट मोगा से रवाना होकर 10 अप्रेल को बोरुंदा पहुचा था सतनाम सिंग कैबिन में ही बेसुध हो गया जिसे हरप्री सिंग और परसपार सिंग राज के चिकिसकों ने उसे म्रद खोशित कर दिया प्रदेश में कोरोना वारस के रोक थाम के लिए मुख्यमंद्री अशोग हलोद ने कलेक्टर्स को साथ तोर पर ये निर्देश दिये हैं कि संक्रमन को रोकने के लिए सभी जरूरी उपाईयों के साथ सक्ती से फोकस करते हुए निप्टा जाए रविवार को 11-0 के करेक्टर्स और कोरोना संक्रमन रोकने में जुटे हुए वरिस्ट अधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग के दौरान मुख्यमंद्री ने निर्देश दिये कि जो इलाके होट्सपोट के रूप में चुर्हित किये गए हैं वहां कर्फ्यू और आसपास के इलाकों में लोकडाउन की सकती से पानना करवाई जाए भीलवारा मॉडल को फॉलो करते हुए ज्यादा से ज्यादा टीम तैयार करके घर घर सर्वे करवाने के निर्देश भी दिये रासान के अतरिक्त मुखे सचीव ग्रह राजीव स्वरूप ने कहा कि पास जारी करने के वर्तमान प्रणाली आगामे आदेशों तक जारी रहेगी प्रदेश में 14 अप्रेल से पुलिस द्वराही ने धारित पास जारी करने के आदेश पर विभेन संसानों और लोगों की चिंता को देखते हुए पुलिस महाने देशक के साथ समिक्षा की उन्होंने कहा कि विभेन प्रादी करनों द्वारा जारी किये गए वर्तमान पास और मीडिया सहित अधिकारी की या फिर कंपनी द्वारा जारी आईडी के आधार पर यात्रा करने के अनुमति वाले व्यक्तियों की श्रेणी आगले आदेशों तक व्याद बनी रहेगी उन्होंने बताए कि 14 अप्राद तक जारी किये गए पास, 140 रूप से तब तक व्याद बने रहेंगे जब तक की समान पास की विवस्था लागू नहीं हो जाती, इन पासों का नवीनी करन कराने की कोई अश्रक्तार नहीं होगी राइसान के मुख्यमंत्री अशों गैलोद ने कहा कि देश में लॉकडाउन करने ने तो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ही करेंगे पर राजसरकार मॉडिफाइड लॉकडाउन पर विचार कर रही है जयपुर में अभी कम्यूनिटी संक्रमन की स्थिती नहीं है लेकिन रामगंज में भीलवाडा की तरह सक्ती होगी मुखे मंत्री ने वीडियो कॉन्फरेंस के जरिये मीडिया कर्मियों से चर्चा में कहा कि लॉकडाउन और वित्य सुधार के लिए ग्रह विभाग के ACS राजीव स्वरूप, पूर्व केंद्रे वित्य सचीव, अर्विंद माया राम के अध्यक्षता वाली समीतियों ने रिपोर्ट दे दी है उसे अमल में लाएंगे मॉडिफाइड लॉकडाउन के तहट अलग-अलग विवस्ता बहाल होगी इस बुलेटिन की खबरे समाप्थ होई और अब SBT News की अपीर लॉकडाउन में घर पर रहें, सुरक्षित रहें कोरोना वाइरस से बचाव के लिए हर एक घंटे में साबुन से हाथ धोई या हैंड सेनिटाइजर का उप्योग करें आप अपना और अपनों का ख्याल रखें अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्यपुन खपरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर